Good morning students. Now it is the second part of The Boy Who Drew Cats. ये एक सेकेंड पार्ट है। तो जो बच्चे अभी तक फर्स्ट पार्ट को नहीं देखे हो वो अच्छी तरह से पहले फर्स्ट पार्ट को देख लो। तो अब तक हम सब क्या देखे थे ना, वो जो बिल्ली था, एक बिल्ली जो ड्रॉ किया था किसने, टोया ने। टोया ने जब प्रीस्ट ने उसको कह दिए कि Toya you will, you must go to your home, तुम अपने घर जाओ एंड थिंक अबाउट कि what you will do in future, तुम आगे भविष्य में क्या करोगे, तुम इसके बारे में थोड़ा सोचो, क्योंकि तुम्हारे पढ़ाई में यहाँ पे मन नहीं है, तो इसीलिए तुम थोड़ा सोच लो जाके। तो उसी रात टोया ने सोचा कि घर में तो मुझे पेंटिंग करने देंगे नहीं, तो क्यों ना मैं आज एक अपने मन से पूरी तरह से एक बहुत बढ़िया पेंटिंग कर देता हूँ, लास्ट पेंटिंग मेरा होगा ये। तो उसने क्या किया, एक बहुत ही बड़ा जाइगेंटिक बिल्ली का पिक्चर ड्रॉ कर दिए। और उसी रात जो है वो जिस बिल्ली का पिक्चर ड्रॉ किया तो बहुत सुंदर था और बहुत बड़ा भी था। तो दैट नाइट क्या हुआ था, उसी रात एक इनफेमस डेमन रैट जो है उसके जो प्रीस्ट के जो ग्रैनरीज है, मतलब जहां पे फसल रखे जाते थे, गेहूं हो चावल हो रखे जाते थे, उसके उसमें आते हैं, मतलब उस रात वो सब खा लेगा और इवन प्रीस्ट के लिए कुछ बचेगा ही नहीं कई महीनों तक, इतना कुछ बर्बाद कर देते हो। तो उस टाइम क्या होता है, the priest would have nothing to eat for months after tonight. उस रात के बाद प्रीस्ट के पास कुछ नहीं रहे बचेगा। तो चलो अब आगे देखते हैं। With his brush and rice paper, वो क्या किए ना, ये देखो यहाँ पे जो है पिक्चर जो है वो the priest would have nothing to eat for months after tonight. उस रात के बाद प्रीस्ट के पास कुछ नहीं बचेगा। ये बिल्ली इसने ड्रॉ किया टोया ने, और ये जो है रैट जो है उसी रात आ गया। अब इसको भगाने का कोई तरीका नहीं था, ये किसी से नहीं डरता, ये डेमोन रैट है। चलो अब आगे देखते हैं, आगे क्या होता है ना, that is, that is when something strange happen. और उसी रात जब वो बिल्ली, वो जो डेमन रैट आया, उसी रात कुछ स्ट्रेंज हैपेंड। स्ट्रेंज हैपेंड का मतलब strange means that was not expected by others, जो बाकी सबने सोचा नहीं था, उस तरह की कुछ घटनाएं हो जाते हैं। जैसे कि a few priest who had woken, a few priest, और कुछ और भी प्रीस्ट होते थे वहां पे, सिर्फ एक ही प्रीस्ट नहीं है ना। प्रीस्ट का मतलब क्या है, पुरोहित टाइप के जो चर्च में रहते हैं। तो बाकी कुछ और प्रीस्ट भी जो जग गए थे, ओकेन अप मतलब जग गए थे, किस कारण से, ड्यू टू द नॉइज। किस लिए जगे थे, नींद से जग गए थे, नींद से उठ गए थे, ड्यू टू द नॉइज, कुछ आवाजें हो रहा था, इसी वजह से, कुछ आवाज की वजह से। Saw a giant ink cat, उसने क्या देखे, saw a giant ink cat walking towards the granary. और कुछ आवाज, किस आवाज से जगे थे ना, वो जो डेमोन रैट जो है, वो रैट जिस तरह से क्या कर रहा था, आवाजें कर रहा था, उसकी रैट के आने की आवाज से ही वो सब जग गए थे बाकी प्रीस्ट। तो जगने के बाद क्या देखे कि एक जायंट इंक कैट, एक इंक से बना हुआ कैट, बहुत ही बड़ा जायंट साइज का, बहुत ही बड़ा साइज का, वॉकिंग टुवर्ड्स द ग्रानरी। वो किस तरफ जा रहा है? ग्रानरीज की तरफ जा रहा है, जहां पे फसल रखे हुए हैं। तो ये देखो, ये दोनों प्रीस्ट है जो पिक्चर में दिख रहा है बाएं तरफ, ये एक प्रीस्ट है, वो कह रहा है व्हाट इज दैट, ये क्या है इस बिल्ली को देख के। तब दूसरा बोला है, दूसरा प्रीस्ट कह रहा है it looks like the cats Toya keeps drawing. इस, इसे देख के तो यही लग रहा है कि टोया कीप्स ड्रॉइंग कैट्स, टोया जो है अभी जैसे कि ड्राइंग बनाता ही जा रहा है कैट्स का। तब दूसरी बात देखो, the giant cat scared away the demon rat and protected the granary. तो उसी टाइम क्या होता है, जो जायंट रैट था, ये देखो, ये जो जायंट, ये जो चूहा था यहाँ पे डर गया है, दाएं तरफ देखो, तो और बिल्ली से क्या होता है वो डर जाते हैं। The giant cat scared away the demon rat and protected the granary. जो जायंट कैट था, ये बड़ा सा जो जायंट बड़े साइज का बिल्ली था, वो क्या किए, वो स्केयर्ड अवे, स्केयर्ड अवे मतलब डरा देते हैं किसको ना, डेमोन रैट को, उस बड़े से चूहे को, एंड प्रोटेक्टेड द ग्रानरी। और उस जो फसल की जो जहां पे फसल रखे जाते थे, मतलब गेहूं चावल रखे जाते थे, उस जगह को प्रोटेक्ट कर लेते हैं, मतलब ग्रानरीज को प्रोटेक्ट कर लेते हैं, बचा लेते हैं सब। Then it peacefully walked back, और उसके बाद पीसफुली वॉक्ड बैक, धीरे धीरे वो क्या होता है फिर पीछे आ जाता है, walked back into its paper as if it had never left. और उसके बाद आके फिर से अपने पेपर में घुस जाता है, जैसे कि ये कभी पेपर से बाहर गया ही नहीं था। समझ रहे हो, मतलब कितना रियल है ड्राइंग इसका। ऐसा लग रहा था कि जैसे कि वो पेपर से उठ के वॉकिंग करते हुए गए और बाद में आके पेपर में फिर से बैठ गया, जैसे कि वो पेपर से कभी इट हैड नेवर लेफ्ट, जैसे कि वो कभी गया नहीं था। अब देखो आगे, उस दिन मॉर्निंग क्या होता है, the next morning he, next morning the head priest, जो हर जगह हेड होते हैं ना एक, मतलब the who is the actual head of the church, ठीक है, उस चर्च में जो हेड प्रीस्ट होता है, मतलब प्रधान मेन पुरोहित, वो क्या किए, accompanied Toya to his home. वो एकम्पनीड का मतलब होता है साथ में जाना किसी के, ठीक है, किसी के साथ जाना। तो वो क्या करते हैं यहाँ पे प्रीस्ट टोया के साथ एकम्पनी करके घर जाते हैं, उसके टोया के घर जाते हैं और कहते हैं टोया इज, यहाँ पे देखो ये कह रहे हैं प्रीस्ट, थोड़ा पिक्चर थोड़ा धुंधली आ गई है यहाँ पे, Toya is a great artist, जिसके पास बुक है बुक में देख लो, Toya is a great artist. Priest किसको कहते हैं, उसकी टोया के घर के लोगों को। टोया, टोया एक बहुत बड़ा आर्टिस्ट है, लेट हिम ड्रॉ, उसको ड्राइंग करने दो, उसको ड्रॉ करने दो, रोको मत।
उसके बाद क्या कहते हैं? ये नरेटर क्या कह रहे हैं? ना Toya had no clue Toya के पास कोई क्लू नहीं था। टोया कुछ जानते ही नहीं है इस रात में क्या हुआ है घटना। पिछले रात को उसके पेंटिंग ने क्या धमाल मचा दी है, इसके बारे में उसको कुछ पता ही नहीं था। तो Toya had no clue what had changed Toya को पास, टोया के पास एक भी there is there was no clue there was not a single hint कि what had changed क्या घटना हो गया है। What changed actually कि मतलब what had changed मतलब ये क्या चेंज हो गया? यहाँ पे चेंज वही हो गया ना कि सबके माइंड कैसे परिवर्तन हो गए, कि सब कह रहे थे जाओ तुम घर जाके सोचो क्या करना है तुमको। तो अभी देखो प्रीस्ट भी तारीफ़ कर रहे कि Toya is a great artist, उसको ड्राइंग करने दो, तो उसको इसका थोड़ा सा भी अंदाजा नहीं था। तो इसीलिए वो कह रहे थे कि Toya changed but he was happy, लेकिन टोया बहुत खुश था। क्यों खुश था? क्योंकि टोया तो ड्राइंग ही करना चाहते थे, उसके कार्य तो सफल हो गया। तो सोच रहे थे बाप बहुत बढ़िया है, सब मान गए। Toya grew up to become an artist. अब टोया जब बड़े हो गए तो वो बहुत बड़ा आर्टिस्ट बन गया। लेकिन यहाँ पे देखो राइट साइड में दिया है, his drawings were famous throughout Japan. उसके जो ड्राइंग्स थे वो थ्रू आउट जापान मतलब पूरे जापान में फेमस था। मतलब his drawings were famous throughout the Japan but all he ever drew was cats. लेकिन वो सिर्फ क्या ड्रॉ करता था? कैट्स ड्रॉ करता था, बाकी और कुछ नहीं ड्रॉ किए। ये कहाँ से लिए गए? Adapted from Japanese folktale. And folktale के बारे में आई ऑलरेडी टोल्ड you कि what was folktale, what is folktale ना। फोकटेल मींस जो that was actually popular in the locality और लोगों के मुँह पे जो प्रचलित कहानियाँ होते हैं, तो उसी तरह से मतलब ये एक आर्टिस्ट की कहानी है कि किस तरह से एक आर्टिस्ट बनते हैं। अब इसके बाद इसकी कुछ क्वेश्चन आंसर हम हम सब डिस्कस कर लेते हैं। देखो इसके कुछ क्वेश्चन आंसर है जो हम सब अभी देखें। तो देखो बच्चों क्वेश्चन आंसर पे आ जाओ। ये जो क्वेश्चन आंसर में यहाँ पे रीड एंड आंसर, देखो here are three options given to you, एक one question given and three options given. Three option में तीन ऑप्शन दिए गए, इनमें से तुम्हें चूज करना है। देखो first question choose the correct answer, correct answer तुम्हें चूज करना है। तो first question, what is the first question ना, what work did Toya's family do. Toya के फैमिली के लोग क्या काम करते थे? तो अगर तुम इसको अच्छी तरह से पढ़े हो और इस वीडियो को देखे हो तो, तो यू कैन आंसर इट कि कुकिंग करता था, फार्मिंग करता था और फिशिंग करता था। खाना बनाने का काम करता था, जैसे भंडारे का काम नहीं होता है, फार्मिंग का काम करता था और फिशिंग का काम करता था। तो भी ऐसे फार्मिंग का काम करता था। तो हम सबने पढ़े हैं कि Toya's all the family members were farmers, all love farming, तो फार्मिंग का काम करता था। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर बी में क्या, what did the temple priest teach Toya. Temple के प्रीस्ट जो था वो टोया को क्या टीच किए, क्या बताया? राइटिंग, ड्राइंग ना कराटे। कराटे देख रहे हो पिक्चर में, तो ड्राइंग तो नहीं सिखा रहा था प्रीस्ट। हर वक्त जो है बाकी बच्चे क्या कर रहे थे, राइटिंग में व्यस्त थे, तो राइटिंग हो गई यहाँ पे। ठीक है, कराटे नहीं होगा, ड्राइंग नहीं होगा, राइटिंग होगा। What did the temple priest teach Toya. इसमें भले इसमें एक मार्क जैसा दिख रहे हैं तो ये गलत है।
तो टेंपल के प्रीस्ट जो है वो क्या सिखाता था टोया को? ना राइटिंग सिखाता था। देखो जैसे कि तुम इसका एग्जांपल्स के तौर पे तुम्हें लाइंस में बता देता हूँ कहाँ पे है। देखो वहाँ पे now the other students worked hard at their writing ठीक है, जब बाकी बच्चे अपने देयर अपने राइटिंग पे बहुत काम करते थे मतलब writing worked hard at their writing अपने अपने राइटिंग को लेके व्यस्त रहते थे even when they were not in class class में ना होने के बावजूद भी बाकी बच्चे जब राइटिंग करते थे, लेकिन टोया नहीं करता था बट नॉट टोया तो ये लाइन प्रूव करते हैं कि टेंपल में जो प्रीस्ट था वो राइटिंग सिखाता था, ठीक है? ड्राइंग और कैराटे नहीं। ड्राइंग तो टोया खुद अपने मन से लाभ करता था। अब सेकंड क्वेश्चन देखो what did Toya like to do तो इसका आंसर क्या होगा? तो टोया लाइक के बाद लाइक्ड हो जाएगा। ये लाइक नहीं रहेगा डिड के वजह से लाइक्ड हो जाएगा। Toya liked to do drawing ठीक है? Toya like to do drawing इसको लिख भी लो। ओके बच्चों तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो why were Toya's parents worried Toya के पेरेंट्स वरीड क्यों था? कि टोया's पेरेंट्स वरीड के what Toya will do in future और when he grew up what Toya will do इसके ऊपर वो वरीड थे। अब question number four what crept into the temple Toya temple Toya was saying staying at मतलब उस टेंपल में क्या आया था? ना a demon in an infamous demon rat and crept into the temple Toya was staying at ठीक है? तो समझ रहे हो? इस इन क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया। तो चलो अब इसको कंप्लीट कर लो। अब यहाँ पे तो think and answer was Toya different from his brothers and sisters तो इसमें किसका आंसर क्या होगा? Yes of course Toya was different from his brothers and sisters because his brothers and sisters loved farming but Toya's mind was always his mind was always staying at the और his mind was always busy at drawing और he never found anything interest except drawing ठीक है?